Students welcome again. हमने पिछले लेक्चर में देख लिया था कि total number of one one map कितने मिलेंगे, टोटल नंबर ऑफ मैप्स कितने मिलेंगे and total number of bijective map कितने मिले थे। तो ऑन टू हमने नहीं किया था क्योंकि हमने कहा था थोड़ा लेंदी है, क्योंकि इसमें इंक्लूजन एक्सक्लूजन प्रिंसिपल यूज़ होता है और थोड़ा सा हार्ड है समझना, और जल्दी से इसका आपको proof भी कहीं नहीं देखने को मिलता है। तो ध्यान से इसको समझिएगा क्योंकि थोड़ा सा टिपिकल कॉन्सेप्ट है, समझने में थोड़ा सा समस्या आ सकती है, लेकिन समझ में आएगा अगर आप ध्यान से देखेंगे। तो आइए देखते हैं total number of onto map कैसे निकाला जा सकता है विथ डिस्क्रिप्टिव proof. ठीक, total number of onto maps, marker बदल लेता हूँ। सारी बातें सेम ही रहेंगी जैसे पिछले लेक्चर में था। दो सेट लेंगे, एक में एन एलिमेंट होगा, दूसरे में एम एलिमेंट होगा। ठीक, एक बार और लिख देता हूँ। Let A and B be any two set, be any two set with cardinality, with cardinality means number of elements n and m respectively. ठीक है, सेट ए में एन एलिमेंट है और सेट बी में एम एलिमेंट है। क्लियर? तो अब आपको निकालना है कि ए और बी, बी, ए और बी के बीच में कितने ऑन टू मैप डिफाइन किए जा सकते हैं। तो पिक्चर से समझते हैं। ऐसा हम पहली बार नहीं कर रहे हैं, पिछले लेक्चर्स में भी हमने ऐसा ही किया था। Suppose A one, A two, A three dot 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 A N, A में नंबर ऑफ एलिमेंट है और बी में एम एलिमेंट है, तो मान लेते हैं B one B two dot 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 B M. अब चूंकि मैप्स को ऑन टू होना है और ऑन टू अगर कोई मैप है तो नंबर ऑफ एलिमेंट पर हमने रिस्ट्रिक्शन निकाला था कि यहाँ पर ये चीज़ ऑब्वियस होगी कि एन जो है हमारा एम से बड़ा या इक्वल हो सकता है। ठीक, अगर ऐसा नहीं है तो ऑन टू मैप ही नहीं मिलेगा। अगर एन हमारा एम से छोटा हो जाता है तो कोई भी ऑन टू मैप हमको नहीं मिलेगा। तो यह हम मान के चल रहे हैं कि जो एन है हमारा वो greater than or equal to M है। ठीक, अब पहले हम निकालेंगे कि ऐसे कितने मैप होंगे। निकालना हमको क्या है, total number of onto map. लेकिन मैं क्या निकालूंगा, वो सारे मैप जो ऑन टू नहीं है।
ऐसा करने से क्या फ़ायदा होगा, तो जो मैप ऑन टू नहीं है उनको टोटल नंबर ऑफ मैप से माइनस कर देंगे, तो जो संख्या आएगी, जो नंबर आएगा वो किसका होगा, वो total number of onto map का होगा, क्योंकि टोटल नंबर ऑफ मैप निकालना हमारे लिए आसान है। कितना होगा यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ मैप कितना हो जाएगा, या फंक्शंस को डोमेन का एलिमेंट नीचे होता है और डोमेन का ऊपर, तो टोटल मैप हमको पता है m to the power n होगा। अब इसमें से उन मैप्स को माइनस कर लेंगे जो ऑन टू नहीं है, तो जो नंबर आएगा वो number of onto map हो जाएगा। ठीक, तो अब ऐसे मैप्स को हमको इनमें से एक्सक्लूड करना है, ऐसे मैप्स को देखना है जो कि ऑन टू नहीं होंगे। मीन्स कितने प्रकार से मैप हम बनाएं कि वो ऑन टू ना रहे। ठीक, तो ऑन टू के लिए आपको क्या पता है, for onto in terms of range and codomain and domain. अगर कोई मैप ऑन टू होता है तो उसका जो रेंज होता है वो उसके कोडोमेन के बराबर हो जाता है। रेंज सेट क्या होता है, कोडोमेन के बराबर हो जाता है। मीन्स ऐसे सारे map, those all maps whose range is not equal to codomain, भाई रेंज कोडोमेन से ज़्यादा तो हो नहीं सकता, बहुत ज़्यादा होगा, इक्वल हो जाएगा। तो ऐसे मैप्स जिनका रेंज क्या हो, कोडोमेन से कम हो, मीन्स ऐसे मैप्स जिनके रेंज में कोडोमेन के कुछ एलिमेंट ना आते हो, सपोज बी वन ना आता हो, बी टू ना आता हो, बी एम ना आता हो, तो वो सारे ऑन टू नहीं होंगे। अब मान लो बी वन नहीं आ रहा है, इसका मतलब क्या हुआ कि B one has no pre image, और ऑन टू की डिफिनीशन क्या है, each element must have pre image. तो बी वन का रेंज में ना होना इंप्लाई करता है कि बी वन की कोई प्री इमेज नहीं है, तो वह मैप ऑन टू नहीं हो जाएगा। सिमिलरली अगर बी टू रेंज में नहीं है तो वह मैप भी ऑन टू नहीं होगा। Similarly B three, B four, B five, dot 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 B M, अगर कोई भी एक एलिमेंट रेंज में मिसिंग है मैप की तो वह मैप ऑन टू नहीं रह जाएगा। ठीक है, इसका मतलब पहले मैं निकालता हूँ total number of map, total number of maps whose range misses one element, whose range misses one element, उसके रेंज में बी से एक एलिमेंट गायब है, ठीक। तो ऐसा map तो वन वन रह नहीं जाएगा क्योंकि डोमेन, अ, को डोमेन रेंज के बराबर हो नहीं पाएगा। तो ऐसे मैप्स पहले निकालते हैं जिनके रेंज में एक एलिमेंट कम है, मीन्स सपोज बी वन गायब है या बी टू गायब है या बी एम गायब है। तो आपने कॉम्बिनेशन पढ़ा होगा। अब इन एम एलिमेंट में से एक एलिमेंट कितने प्रकार से गायब हो सकता है, जितने प्रकार से गायब हो सकता है उतने map हमको मिल जाएंगे। क्लियर है? जितने प्रकार से एक एलिमेंट गायब हो सकता है उतने map हमको मिल जाएंगे जो कि ऑन टू नहीं होंगे। तो अगर वस्तुओं की संख्या n है, इसमें से r element choose करना है, सेलेक्ट करना है, तो उसका टोटल तरीका एन सी आर होता है। तो यहाँ पर total number of element m है, m में से हमको सिर्फ एक एलिमेंट चूज करना है, तो टोटल नंबर ऑफ तरीका, टोटल नंबर ऑफ वेज क्या हो जाएंगे, M C one will be equal to M C one. ये तो रहा कितने तरीके से सिलेक्ट कर सकते हैं। अब मान लो बी वन मिसिंग है, क्या सपोज कर लिया बी वन मिसिंग है, तो बी वन को हटाकर कितने map मिलेंगे, number of element in codomain to the power number of element in domain. Similarly अगर बी टू मिसिंग होता अगेन, बी थ्री मिसिंग होता again, and B M missing होता अगेन, ठीक। तो ये m minus one to the power n कितने बार ऐड होगा, जितने तरीके से हम एक एलिमेंट को चूज करेंगे, means M C one M minus one to the power n. बहुत ही ध्यान से समझिए, क्रूशल कंसेप्ट है, बट फोकस करेंगे तो समझ में आएगा। भाई मैं क्या करता, एक एक एलिमेंट को गायब करता, क्योंकि टोटल नंबर ऑफ map निकालना है जिसके रेंज में एक एलिमेंट कम हो। अगर एक एल-, मान लीजिए बी वन को गायब करता तो टोटल नंबर ऑफ map ये आ जाता। टोटल नंबर ऑफ map क्या होता है, codomain to the power domain. तो को डोमेन में अब एम माइनस वन एलिमेंट बचता, उसका पावर एन। दूसरी बार क्या करता, बी टू को गायब करता, फिर से यही मिलता, फिर बी थ्री को गायब करता, फिर यही मिलता, फिर बी एम को गायब करता तो फिर यही मिलता। तो ये एम माइनस वन की पावर एन कितनी बार ऐड होता, जितनी बार हमें एक एलिमेंट को चूज करते जाते, और उसको चूज करने का, एक एलिमेंट को चूज करने का कितना तरीका है, एम सी वन। इसका मतलब m minus one to the power n कितनी बार ऐड होता, एम सी वन। तो total number of maps which misses one element becomes M C one M minus one to the power n.
ठीक, I hope ये समझ में आया होगा। ठीक, अब ये तो एक रहा, ऐसा भी मैप हो सकता है जिसमें दो एलिमेंट मिस कर रहे हो, वो भी तो ऑन टू नहीं होंगे, तो उसका देखते हैं कितना मिलेगा। आइए यहाँ पर ऊपर करते हैं। ये तो रहा एक की बात कि एक एलिमेंट अगर मिस कर रहा है, अगर कोई भी एलिमेंट मिस कर रहा है तो ऑन टू तो नहीं रहा, तो वही हम निकालना है कि कितने मैप ऑन टू नहीं है। तो एक एलिमेंट मिस के साथ इतना मैप मिल गया, इतना मैप मिल गया जो कि ऑन टू नहीं है। अभी और भी मिलेंगे जो ऑन टू नहीं होंगे। सेम पैटर्न पर total number of maps misses, misses two element of codomain, misses two whose range, maps whose range, जिसका रेंज क्या करता है, misses two element of codomain. ठीक, जिसके रेंज में कोडोमेन के दो एलिमेंट कम है, क्लियर है, दो एलिमेंट कम है, तो फिर से वही बात, एम में से वन को कितने प्रकार से चूज किया जा सकता है, एम सी वन। सिमिलरली अब दो एलिमेंट को गायब करना है तो कितने तरीके से मैप डिफाइन किया जा सकता है, that number will be M C two M minus two to the power N. Clear है? तो इतने मैप हमको मिलेंगे जिनके रेंज में कोडोमेन से दो एलिमेंट कम होगा। इसी प्रोसेस को हम जनरलाइज करेंगे। मान लीजिए अब हमको निकालना है total number of map whose range misses three element, whose range misses three element, तीन एलिमेंट उसके रेंज में नहीं आएंगे जो कि कोडोमेन में होंगे। तो M total number of element है, तो एम में से तीन एलिमेंट को मैं एम सी थ्री तरीके से चूज कर सकता हूं और M C three M minus three to the power N, क्योंकि अब कोडोमेन में तीन एलिमेंट कम हो गया तो codomain to the power domain means M minus three की पावर एन। ये प्रोसेस ऐसे ही चलता रहेगा, ठीक, जब तक सारे एलिमेंट एग्जॉस्ट नहीं हो जाते हैं, सारे एलिमेंट खत्म नहीं हो जाते हैं। ठीक, तो अब आइए, अब जो ये सारे मैप्स हमने निकाले हैं, जिसमें एक एलिमेंट मिस है, जिसमें दो एलिमेंट मिस है, जिसमें तीन एलिमेंट मिस है, आगे चार होगा, पांच होगा, ये जितने भी मैप हैं ये कोई भी मैप ऑन टू नहीं होगा, क्योंकि इसका रेंज जो है वो कोडोमेन के बराबर नहीं आएगा। तो अब बस क्या करना है, टोटल नंबर ऑफ मैप से इन सबको माइनस कर देना है, जो आएगा वही नंबर ऑफ क्या हो जाएगा, ऑन टू मैप हो जाएगा। तो आइए करते हैं, देखते हैं क्या होगा।
बहुत ही ध्यान से देखिएगा, अभी भी कंसेप्ट्स खत्म नहीं हुए हैं, अभी भी समझना बाकी है। Total number of onto map, total number of onto maps. हमने कहा इन सब मैप को टोटल नंबर ऑफ मैप से माइनस करना है। तो first of all total number of map लिखेंगे m to the power n। अब इसमें से उन सारे मैप्स को हम माइनस करेंगे जिसका जो रेंज है वो एक एलिमेंट को डोमेन का मिस करता है, means M C one M minus one to the power n. ठीक, बनाते चलते हैं, फिगर से भी अभी समझना है। And B one B two B, ठीक, तो हमने ये मैप माइनस किया जिसका मान लो बी वन मिस कर रहा है, ठीक है, ऐसे ही B two B three B M वो अंडरस्टूड है, तो एक एलिमेंट लेकर समझेंगे। ऐसा हमने माइनस कर दिया जिसका एक एलिमेंट से B one is missing from the range, ठीक, but it is present in codomain. तो अब देखिए क्या करना है, उनको माइनस करना है जिसमें दो मिस कर रहे हों। अब यहां पर कठिनाई है, हालांकि सबको हमको माइनस ही करना है, लेकिन अभी आपको दिखाऊंगा यहां प्लस आ जाएगा। क्यों? क्योंकि देखो अब हमको वो माइनस करना है जिसमें दो मिसिंग हो, से बी वन और बी टू। मान लीजिए इसको माइनस करना है, तो आप ध्यान दीजिए कि अगर बी वन और बी टू साथ में मिसिंग है तो एक बार बी वन मिसिंग रहा होगा, एक बार बी टू मिसिंग रहा होगा और एक बार दोनों मिसिंग रहे होंगे। लेकिन इस चीज को हम ऑलरेडी यहां पर सब्सट्रैक्ट कर चुके हैं। भाई एक एलिमेंट, एक एक एलिमेंट को मिस मान के, बी वन को मिस मान के, बी टू को मिस मान के हम ऑलरेडी दो बार यहाँ पर उसको माइनस कर चुके हैं। तो उसको कंपनसेट करने के लिए हमको एक बार इसको ऐड करना पड़ेगा, तब जाके ये एक बार माइनस होगा। फिर से समझिए भाई, यहाँ पर हमने क्या किया, माइनस कर दिया है जिसके रेंज में एक एलिमेंट मिसिंग है, सपोज बी वन मिसिंग है, बी टू मिसिंग है, बी थ्री मिसिंग है। अब हमको उन मैप्स को माइनस करना है जिसमें दो एलिमेंट मिसिंग है, बट दोनों एलिमेंट का केस यहाँ पर ऑलरेडी आ चुका है, मीन्स हम उसको दो बार घटा चुके हैं। तो उसको कंपनसेट करने के लिए, उसको एक बार माइनस करने के लिए इस चीज़ को हमको एक बार ऐड करना पड़ेगा। ठीक है, सिमिलरली अब तीन का केस तो यहाँ है नहीं, तो यहाँ पर माइनस क्या आ जाएगा, M C three M minus three की पावर एन। फिर से वही कंसेप्ट जो यहाँ लगा उस पर लगेगा, तो प्लस आ जाएगा M C four M minus four to the power N, और ये कंटिन्यू होता रहेगा जब तक सारे एलिमेंट ख़त्म नहीं हो जाते। तो ये आपका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा नंबर ऑफ ऑन टू मैप। तो ट्राई करिएगा समझने का, नहीं समझ में आता है तो कमेंट करिएगा, अगले लेक्चर में हम लोग फिर देखेंगे, ठीक है। तो थैंक यू, आज के लिए बस इतना ही।